Phonepe Me India post payment bank account को ऐड कैसे करें, india post payment bank से phonepe कैसे बनाएं, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। यूपीआई पिन कैसे बनाएं ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। india post payment bank का बैंक बैलेंस चेक करना या मनी ट्रांसफर करना ये भी मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आप पहली बार india post payment bank से phonepe बना रहे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में phonepe ऐप्स का लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप इंस्टॉल कर सकते हैं। सबसे पहले phonepe को ओपन करें, इसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर को इंटर करें जो आपके india post payment bank में जुड़ा हुआ है। इसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें, ओटीपी ऑटोमेटिक आ जाएगा, यहाँ पे फिल हो जाएगा और यहाँ पे परमिशन आप यहाँ पे अलाउ कर देंगे जो भी परमिशन, तो यहाँ पे आपका देख सकते हैं phonepe अकाउंट यहाँ पे बन जाएगा। अब यहाँ पे india post payment bank को ऐड करेंगे, इसके लिए प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें और यहाँ पे ऐड बैंक अकाउंट पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आप जो है बैंक यहाँ पे सेलेक्ट भी कर सकते हैं या नहीं तो आप यहाँ पे बैंक का नाम सर्च भी कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे इंडिया पोस्ट लिख देते हैं और यहाँ पे आ चुका है india post payment bank. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, india post payment bank वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। कौन से सिम का आपका mobile number India post payment bank में जुड़ा हुआ है उस सिम पे आप क्लिक कर दें। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर दें। इसके बाद अलाउ कर दें। उसके बाद एसएमएस वेरिफिकेशन किया जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं phonepe में india post payment bank जो है ऐड हो चुका है। upi pin set करने के लिए सेट यूपीआई पिन पे क्लिक करें या रीसेट पिन पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे india post payment bank का डेबिट कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट इंटर करना पड़ेगा, तभी यूपीआई पिन बनेगा। तो ये डेबिट कार्ड आपको कहाँ मिलेगा, सबसे पहले india post payment bank को ओपन कर लें और यहाँ पे लॉगिन कर लें। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं इस पेज को आप ऊपर कर दें, यहाँ पे लिखा हुआ है रुपए डेबिट कार्ड, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देख सकते हैं डेबिट कार्ड आ चुका है और यहाँ पे व्यू कार्ड डिटेल्स पे क्लिक कर पिन को यहाँ पे इंटर करके कंफर्म कर देंगे। तो यहाँ पे सभी डिटेल्स दिखा दिए जाएंगे, कार्ड का नंबर और सीवीवी नंबर और एक्सपायरी डेट और expiry year. India post payment bank में रजिस्टर कैसे करते हैं, अगर ये वीडियो देखना चाहते हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे। तो यहाँ से आपको डेबिट कार्ड के बारे में पता चल गया। तो यहाँ पे सिंपली वही डेबिट कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट यहाँ पे इंटर कर देंगे और यहाँ पे एक्सपायरी मंथ और एक्सपायरी इंटर कर देंगे और उसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद बैंक की तरफ से ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप राइट वाले निशान पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे सिक्स डिजिट का आपको यूपीआई पिन बनाना पड़ेगा, अपने मन से कोई भी यूपीआई पिन बना देंगे। इसके बाद राइट वाले निशान पे क्लिक कर देंगे। कंफर्मेशन के लिए फिर से आप यहाँ पे यूपीआई पिन वही इंटर करें।
इसके बाद यहाँ पे राइट वाले निशान पे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं यूपीआई पिन सक्सेसफुली सेट। तो यहाँ पे आपका यूपीआई पिन भी सेट हो चुका है और india post payment bank जो है ऐड भी हो चुका है phonepe में। अब आपको यूपीआई आईडी क्यूआर कोड कैसे निकालना है ये बताता हूँ। तो यहाँ पे माई क्यूआर कोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका यूपीआई आईडी और यहाँ पे क्यूआर कोड भी मिल जाएगा। अगर आपको india post payment bank का बैंक बैलेंस चेक करना है तो चेक बैलेंस पे क्लिक करें और यहाँ पे india post payment bank पे क्लिक कर दें और यहाँ पे अपना यूपीआई पिन जो भी आप बना है वही इंटर करके और यहाँ पे देख सकते हैं आपका बैंक का बैलेंस बता दिया जाए। यहाँ से मोबाइल नंबर के द्वारा पैसा भेज सकते हैं, बैंक अकाउंट के द्वारा पैसा भेज सकते हैं, आप अपने अकाउंट में भी भेज सकते हैं और बैंक बैलेंस को भी चेक कर सकते हैं। अगर आपको हिस्ट्री देखना है कब और कितने पैसा भेजा है तो हिस्ट्री वाले ऑप्शन पर क्लिक करें और सभी डिटेल्स यहाँ पे आपको दिखा दिया जाएगा। अगर आपका कभी भी मन हो जाए यूपीआई पिन चेंज करने का तो प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करें, जो भी बैंक अकाउंट लिंक किए हैं उस पर क्लिक करें तो यहाँ पे देख सकते हैं यूपीआई पिन चेंज और रीसेट और यहाँ पे चेक बैलेंस भी कर सकते हैं india post payment bank का। अब यहाँ पे एक दूसरे को पैसा कैसे ट्रांसफ़र करेंगे तो यहाँ पे क्यूआर कोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करें और जिसके भी अकाउंट में भेजना है उसका क्यूआर कोड ले लें और यहाँ पे स्कैन कर लें और अमाउंट को इंटर कर दें और यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और यहाँ पे पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यूपीआई पिन को आप यहाँ पे इंटर कर देंगे। इसके बाद राइट वाले निशान पे आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पे सफलतापूर्वक आपका जो है पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। पैसे ट्रांसफ़र होने के बाद हिस्ट्री वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूरा हिस्ट्री बता दिया जाएगा आप कितने रुपया भेजे। अब यहाँ पे मोबाइल नंबर से कैसे पैसे भेजते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे तो यहाँ पे टू मोबाइल नंबर पे क्लिक करेंगे, अपना फ़ोन नंबर को इंटर कर देंगे। इसके बाद जितने भी अमाउंट भेजना चाहते हैं यहाँ पे अमाउंट को इंटर करें, पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें, यूपीआई पिन को सिलेक्ट कर दें। सिंपल प्रोसेस है आपका, यहाँ पे पैसे किसी दूसरे अकाउंट में चला जाएगा जिसमें आप भेजना चाहते हैं। यहाँ पे मोबाइल रिचार्ज करने के लिए इस पेज को स्क्रॉल अप करेंगे, मोबाइल रिचार्ज का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे कर सकते हैं, डीटीएच का रिचार्ज कर सकते हैं और फ्लाइट और ट्रेन टिकट भी यहाँ से बुकिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से india post payment bank से फ़ोन पे आप बना सकते हैं।